जय हिंद। जाट रेजिमेंट का पूर्व सिपाही Pawan Dookia आपका स्वागत करता है। पहले के वीडियो में दी हुई प्रतिक्रियाएँ व प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कर लें। इस वीडियो में भ्रष्टाचार के तरीके और उनके उपाय से संबंधित बातें बताई गई है। आपको कहीं न कहीं लगा होगा, आपने महसूस भी किया होगा कि सरकारी कार्यालय में बहुत भ्रष्टाचार होता है। आपने उस अधिकारी या कर्मचारी को, उस भ्रष्ट अधिकारी या कर्मचारी को सबक सिखाने का भी सोचा होगा, आपने प्रयास भी किया होगा, या हो सकता है छोड़ भी दिया हो कि ये तो मज़े हुए खिलाड़ी है, इनका रोज़ का काम है, अपना तो एक दिन का काम है, किसी तरह ले दे के अपना काम निकाल लेते हैं। अगर इस तरह की परिस्थितियों से आप गुजरे हैं तो इस वीडियो को अंत तक पूरा देखने के बाद अगली बार आपका तरीका बदल जाएगा और हाँ, सामने वाला आपसे ज़रूर परेशान हो जाएगा। अब बताते हैं कि कि भ्रष्टाचार क्या है, किसे कहते हैं भ्रष्टाचार। अगर किताबी भाषा के बजाय सीधे शब्दों में बताऊं तो जो होना चाहिए अगर वह नहीं होकर उसकी जगह कुछ और हुआ हो या और हो रहा है तो वह भ्रष्टाचार है और उसके पीछे किसी व्यक्ति विशेष का फ़ायदा भी हो सकता है। इसका पता कैसे चलेगा कि सही क्या है या क्या होना चाहिए था? इसके लिए जो भी काम करवाना है या जो काम हो रहा है उसका सही तरीका उस काम को करवाने वाले विभाग में लिखित रूप में मिलेगा, उसको देखना है, तब समझ में आएगा कि होना क्या चाहिए था। वैसे हर तरीके के काम का अलग तरीके का भ्रष्टाचार होता है। उदाहरण के लिए अगर कहीं सड़क बन रही है या कहीं सड़क बन चुकी है तो वो कैसी बननी चाहिए थी, इसका पता कहाँ चलेगा? जिस भी विभाग ने ये सड़क बनाने के लिए निविदा आमंत्रित की है उस विभाग के में ये कागज़ उपलब्ध होंगे जो निविदा के समय हम निविदा आमंत्रित करने के लिए उन्होंने जारी किए हैं, या फिर जिस ठेकेदार को ये काम करने के लिए उन्होंने कार्यालय आदेश जारी किया है, वर्क ऑर्डर, कि आपको ये काम करना है, इतनी लंबाई चौड़ाई उस सड़क की मोटाई या थिकनेस इतनी रहेगी, क्या-क्या मटेरियल उसमें यूज किया जाएगा, ये चीज़ हमको उस विभाग से पता करनी है। अगर ये चीज़ आसानी से मिल जाए तो वेल एंड गुड, नहीं तो फिर इसका अंतिम उपाय है 2005 का वह कानून जो इस देश को उस समय की सरकार ने दिया। और ये कानून वास्तव में एक जनता के लिए बना हुआ कानून है, वो है जन सूचना अधिकार अधिनियम 2005।
इस कानून के रचयिताओं ने ऐसी व्यवस्था बनाई है कि आप दस रुपये का पोस्टल ऑर्डर शुल्क के रूप में उस अपने आवेदन पत्र के साथ लगाकर कोई भी सरकारी दस्तावेज़ आप उसकी प्रमाणित प्रति प्राप्त कर सकते हैं। हाँ, सूचना किसी की व्यक्तिगत नहीं होनी चाहिए या कॉन्फिडेंशियल कैटेगरी की नहीं होनी चाहिए। और भी कुछ तरह की जानकारी है जो छूट के प्रावधान में आती है, लेकिन ये जो सड़क के वर्क का ऑर्डर है और निविदा की कॉपी है, इस तरह के डॉक्यूमेंट मिल जाएंगे। जब सूचना मिल जाए तब क्या करना है, तब ये देखना कि उसमें लिखा क्या है, होना क्या चाहिए था और ग्राउंड पर क्या हुआ है। अगर इसमें अंतर है, जो होना चाहिए था वो नहीं हुआ है, तो पक्का भ्रष्टाचार हुआ है। और फिर अगली कार्रवाई क्या करनी है, अगला करना है अपने को शिकायत। शिकायत करने के लिए कुछ तथ्य, आंकड़े, कुछ गवाह, प्रमाण और एक ये चाहिए होते हैं और एक प्रक्रिया जो है उस विभाग की, उसको फॉलो करना अपने को अनिवार्य है। वापस उसी सड़क के उदाहरण से बताऊं तो उस सड़क को बनाने वाले साइट इंचार्ज या जो विभाग का एक इंजीनियर होगा उसकी रिपोर्ट, एक मेजरमेंट बुक या उस ठेकेदार को जो पैसे भुगतान किए गए हैं उसकी प्रति और जो उसने ठेकेदार ने अपना बिल सबमिट किया है उसकी प्रति, इस तरह के कुछ अपने को कागजात फिर आरटीआई से लेने होंगे। अगर सड़क की लंबाई, चौड़ाई, उसकी मोटाई या ऊंचाई, अगर उसमें कुछ फ़र्क है तो इस तरह का आपको फ़ोटो लेना होगा। पास में जैसे अगर मोटाई छः के बजाय चार इंच है तो उसकी मोटाई के साथ फीता लगाकर जिसमें उसकी जो सही उसकी मोटाई है वो उसमें फ़ोटो में फीते के साथ दिखाई दे। बस ध्यान रहे, जो हम आरोप लगाना चाहते हैं या जो आरोप लगा रहे हैं उसको प्रमाणित करने के लिए साथ में कोई ना कोई पुख्ता प्रमाण आपको साथ में अवश्य लगाना है। कुछ आरोप ऐसे भी हो सकते हैं कि जिनका प्रमाण आपके पास नहीं हो। ऐसे में ये चीज़ भी उसमें अपनी शिकायत में लिख देना होगा कि इस आरोप के सत्यापित करने में कोई प्रमाण पास में उपलब्ध नहीं है, लेकिन जो जहाँ से ये सूचना मिली है या जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है उसका यह है। अब ये शिकायत कहाँ भेजनी होगी? ये शिकायत भेजनी होगी कार्यालय आदेश जारी करने वाले अधिकारी के पास और एक उस अधिकारी का जो और वरिष्ठ अधिकारी है उसके पास। उसके बाद क्या होगा पता है? उसके बाद कुछ नहीं होगा, आपकी शिकायत पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। पता है क्यों? क्योंकि उस ठेकेदार ने टुकड़ा डालकर सभी का मुंह बंद कर दिया है। अब क्या करना है? अब 10-15 दिन बाद फिर दस रुपये खर्च करने होंगे, एक पोस्टल ऑर्डर लेके फिर एक आवेदन देना होगा। जहाँ जहाँ आपने शिकायत की है वहाँ पर ये पूछने के लिए कि मैंने इतनी तारीख को फलां काम के विरुद्ध में हुई गड़बड़, फलां काम में जो गड़बड़ हुई उसके विरुद्ध शिकायत की थी इस अधिकारी को, उस पर आपने क्या कार्रवाई की।
आपने जो कार्रवाई की है उसकी प्रमाणित प्रति उपलब्ध कराने की कृपा करें। मीनवाइल इन 10-15 दिनों में ठेकेदार आपके पास पहुँच जाएगा कि अरे मालिक, आप तो अपने ही आदमी हैं, घर के ही आदमी हैं, कोई काम था तो मुझे बता देते, शिकायत करने की क्या ज़रूरत थी, आप महान हैं, आप तो हमारे फलां इस तरह से रिलेटिव है, और इस तरह की बहुत सारी बता बातें आपको बताएगा। आपको किस लिए मनाने के लिए कि आप अपनी शिकायत वापस ले लें। और हो सकता है आपको वो रिश्वत के रूप में पैसे देने की भी कोशिश करें कि बस शिकायत वापस ले लें। इस समय आपको थोड़ी सूझबूझ, अकड़ व चालाकी दिखानी है। क्या क्या? सूझबूझ, अकड़ और चालाकी तीनों। सूझबूझ ऐसे कि उसकी बातों में नहीं आना है, और अकड़ ऐसे कि उसको बोलना है कि मैं तेरी बातों में आने वाला नहीं हूँ, मैं आप कोई पैसे का भी, मैं बिकने वाला नहीं हूँ और इस तरह मैं नहीं मानने वाला हूँ। क्लियर कट बता दो, मैंने शिकायत की है और अंतिम सांस तक लड़ूंगा। और चालाकी इस तरह दिखानी है कि इन बातों को चुपके से रिकॉर्ड कर लेना है और पैसे तो कतई किसी भी हालत में नहीं लेने। अब इस रिकॉर्डिंग का उल्लेख करते हुए फिर से शिकायत करनी है और फिर 10-15 दिन बाद फिर पूछना आरटीआई से कि ये इस तथ्यों के साथ शिकायत की थी, आपने इस पर क्या कार्रवाई की, उसकी प्रमाणित प्रति मुझे उपलब्ध करा दी जाए। आवेदन करने के 30 दिनों तक भी अगर कोई रिप्लाई नहीं आता है तो आप 45 दिन बाद अपील कर सकते हैं प्रथम अपीली अधिकारी के पास कि इस तारीख को मैंने ये सूचना मांगने के लिए आवेदन दिया था और अभी तक मुझे कोई सूचना नहीं मिली है, या सूचना गलत मिले या आधी अधूरी मिले, तो इन तीनों केस में अपन उसमें प्रथम अपीली अधिकारी के पास जा सकते हैं। बार बार शिकायत जाने पर और आरटीआई जाने पर उस पर डेफिनेटली कार्रवाई होगी। अब कहानी दूसरी भी हो सकती है, एक दूसरे उदाहरण से समझाता हूँ। अगर किसी सरकारी कार्यालय में आपका व्यक्तिगत या संस्थागत जायज़ काम नहीं हो रहा है, आई रिपीट, जायज़ काम नहीं हो रहा और उसके पैसे मांगे जा रहे हैं या पैसे के बदले में नाजायज़ काम करने के लिए भी तैयार हो, तो ऐसी स्थिति में आप कोशिश करें कि आसपास का जो सीबीआई की ब्रांच हो उसमें कॉल करें और उनको वहाँ सीबीआई के अधिकारियों को बताएं कि इस तरह मेरे से पैसे मांगे जा रहे हैं और फलां दिन पैसे लेने के लिए तैयार हुआ है।
या एसीबी।
फिर आपको सीबीआई वाले उनकी अपनी प्रक्रिया, वो रंगे हुए नोट देंगे पाउडर लगा के, और फिर उन्हीं के इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हैं, फॉलो करने होंगे, उनका अपना तरीका होता है। अगर सीबीआई से बात नहीं हो पाती है फिर क्या करना है, फिर पैसे देते समय की आपको रिकॉर्डिंग कर लेनी है और पैसे किस पर्पज़ के लिए दे रहे हैं उसका जिक्र उस वीडियो में आ जाना बहुत ज़रूरी है। उस वीडियो को बनाते हैं ये ज़रूर जिक्र कर लें कि पैसे किस लिए दिए जा रहे हैं, अरे इतने रुपए हैं, इतने में तो काम हो जाएगा ना, इस तरह करके।
फिर इन सभी तथ्यों को इकट्ठा करके एक फिर शिकायत करनी है और शिकायत करने के 10-15 दिन बाद फिर आरटीआई से पूछना है कि मेरी उस शिकायत पर आपने क्या कार्रवाई की, उसकी प्रति मुझे उपलब्ध कराई जाए। वो कॉपी उपलब्ध नहीं करा दें तो फिर प्रथम अपील में जाना है और बार बार शिकायत करना है, बार बार आरटीआई से कुछ ना कुछ तो करना ही होगा उनको। पता है, कई बार सही जानकारी के अभाव में हम ये गलतफहमी हमको ये हो जाती है कि हमको तंग किया जा रहा है। उदाहरण के लिए बताऊँ कि अगर आप बैंक में खाता खुलवाने जाएँ, आप अपने सारे कागजात लेके जाएँ, दसवीं की अंक तालिका, आधार कार्ड, पैन कार्ड और अपना परिचय पत्र और वोटर आईडी, उसके बावजूद भी आपको पता चले कि आपका खाता नहीं खुल पाएगा क्योंकि आपके कागजात में कोई ना कोई कमी है। वो कमी क्या हो सकती है कि अगर आपको अपना खाता खुलवाना है तो आपका नाम और अपने पिताजी का नाम, उन दोनों के नाम में और उनके सरनेम में कोई भिन्नता नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आधार कार्ड में कुछ और हो और पैन कार्ड में कुछ और हो और अंक तालिका में कुछ और हो, वो सब एक जैसे होना चाहिए। जैसे अगर मेरे नाम में अगर सरनेम मैंने कहीं पर डूकिया लिख दिया, कहीं पर चौधरी लिख दिया, कहीं पर जाट लिख दिया, मेरे नाम में या मेरे पिताजी के नाम में, तो मुझे भी ऐसा लगेगा या आपको भी ऐसा लगेगा कि तीनों का मतलब तो एक ही है, कौन सा ये तो सही तो है। लेकिन लेकिन बैंक में आवश्यक सभी कागजात है उनमें नाम एक जैसा होना चाहिए। अतः काम कैसा भी हो, किसी भी विभाग का हो, उस काम को करने का उसी विभाग के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, उनके अपने कायदे कानून होते हैं जिनको वो फॉलो करते हैं। और उन कायदे कानून में अगर कोई लूप होल है तो उसके ज़रिए आम आदमी को परेशान किया जाता है। अगर आप थोड़े सजग रहें, थोड़ी सी जहमत उठाएँ तो भ्रष्टाचारियों का सही से इलाज किया जा सकता है। परंतु हम पहले ये सोच लेते हैं कि अरे मैं अकेला क्या कर लूँगा, ये तो सब मज़े हुए खिलाड़ी हैं, इनका रोज़ का काम है, मैं अकेला कहाँ कहाँ लड़ूँगा, अपना काम करूँगा या इनकी शिकायतें करते फिरूँगा। इसी तरह का कुछ बातें अपने दिमाग में सोच के हम उनके खिलाफ शिकायत ही नहीं करते। उन सब की ऊपर तक ये लोग मिले हुए हैं, ये सोच के शिकायत नहीं करते हैं और ये भूल जाते हैं कि आम आदमी की जो ताकत है वो कम नहीं होती है। पता है, हम भ्रष्टाचार के विरुद्ध खड़े नहीं होते हैं, नहीं तो ये काम कोई नामुमकिन या मुश्किल नहीं है। सोचो, अगर एक ही अधिकारी या एक ही कर्मचारी के विरुद्ध एक ही जगह से या कई सारी जगह से अलग अलग तरीके से बहुत सारी शिकायतें उसके वरिष्ठ अधिकारी के पास पहुंचेगी या जिला कलेक्टर के पास पहुंचेगी, तो उनको कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा। अतः मेरी यही अपील है कि किसी सही काम के लिए किसी को भी रिश्वत ना दें और रिश्वत मांगने वाले को सबक ज़रूर सिखाएँ। सबक सिखाने का एटलीस्ट प्रयास तो पक्का करना चाहिए।
सही समय पर, सही जगह, सही तरीके से शिकायत ज़रूर करें और हाँ, गैर कानूनी काम करने का प्रयास कभी कतई ना करें। यह कुछ उदाहरण से समझाया है। हो सकता है कि आप कुछ अलग तरीके की काम के लिए अलग तरीके के भ्रष्टाचार का सामना कर रहे हो। अगर आपने किसी भी तरीके के भ्रष्टाचार का सामना किया है या आ, सामना करने की गुंजाइश है तो कृपया एक बार अपने जो समस्या है उसका उसको ज़रूर शेयर करें। हो सकता है कि उसके समाधान में मैं कुछ मदद कर सकूँ, अपना सहयोग करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। ये थे कुछ तरीके। इस तरह के कुछ और भी तरीके हो सकते हैं और हो सकता है आप मेरे बातों से किसी बिंदु विशेष पर असहमत भी हो या कोई सुधार की गुंजाइश हो तो मुझे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। ये वीडियो कैसा लगा लाइक या कमेंट्स करके बताएँ और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया ज़रूर कर लें और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह के वीडियो आप वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे तो घंटी वाला बटन ज़रूर दबा लें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।